आज मैं इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूं कि हम कैसे port forwarding करते हैं किसी भी सर्वर का। तो आज मैं rdp Remote Desktop का port forwarding करने वाला हूं, तो इसी प्रकार आपको भी करना है दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने firewall में लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपको होस्ट एंड सर्विसेज में जाना है। होस्ट एंड सर्विसेज में जाने के बाद आपको सबसे पहले यहाँ पे IP, IP होस्ट दिख रहा है दोस्तों, यहाँ पे जाना है। यहाँ पे जाने के बाद आपको ऐड करना है। हम ऐड इसके लिए कर रहे हैं यहाँ पे क्योंकि हमको जिस सर्वर का port forwarding करना है उस सर्वर का हमको यहाँ पे IP एड्रेस लिखना पड़ता है। तो मैं सर्वर नाम से एक एंट्री करता हूँ और ये उस सर्वर के यहाँ पे आपको IP एड्रेस डालना पड़ेगा जो सर्वर आपको port forwarding करना है। तो मैं यहाँ पे अभी मैं जो सर्वर है उसका पोर्ट नंबर डाल रहा हूँ, यहाँ पे IP डाल रहा हूँ, टू हंड्रेड, टू हंड्रेड इसका IP रहेगा मेरा। तो मैंने इस सर्वर का IP एड्रेस डाल दिया। इसी प्रकार से आपको भी जिस सर्वर का port forwarding करना है उस सर्वर का आपको IP होस्ट में जाके IP ऐड करना पड़ेगा। इससे ये चीज़ मुझसे बहुत सारे फ्रेंड्स पूछ चुके थे कि IP और होस्ट सर्विसेज क्या होती है। तो अब हम सर्विसेज में जाएंगे। अब इसमें हमसे ये पूछा जा रहा है कि आपको कौन सा port forward करना है। तो सर्विस में क्लिक करेंगे तो मैं यहाँ पे rdp आप लोग को बताने वाला हूँ, तो जिसका फुल फॉर्म हो जाएगा Remote Desktop, जिसको शॉर्टकट में हम rdp कहते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों हमको, आ, सोर्स पोर्ट, जो firewall की तरफ से जो सोर्स पोर्ट होता है one colon six double five three five, ये firewall का डिफ़ॉल्ट जो सोर्स पोर्ट है यहाँ हमेशा ये कॉमन रहता है, ये डालना पड़ता है। अब यहाँ पे आपको डेस्टिनेशन पोर्ट डालना है। डेस्टिनेशन पोर्ट वो होता है जो हम बाहर से किसी पब्लिक IP के थ्रू एक्सेस करेंगे। तो अभी मेरा जो, मैं जो rdp कर रहा हूँ तो rdp का जो माइक्रोसॉफ्ट ने जो डिफ़ॉल्ट पोर्ट बनाया है 3389, इसका जो पोर्ट होता है। तो सिंपल दोस्तों आपको किसी भी सर्वर का port forwarding करना है तो IP होस्ट में पहले उस सर्वर का नाम से एक IP ऐड करेंगे हम उस सर्वर की। उसके बाद सर्विसेज में जाके आपको ये टीसीपी और ये सोर्स पोर्ट कॉमन रहेगा। डेस्टिनेशन पोर्ट में आपको जो, जो port forwarding करना है वो यहाँ पे आपको ऐड करना पड़ेगा। ऐड अब जैसे मैंने किया सेम इसी प्रकार आपको करना है। उसके बाद इसको कर देना है आपको सेव। सेव करने के बाद अब हमने क्या किया कि हमने पोर्ट बना दिया और IP होस्ट बना दिया। अब हमको जाना है firewall में, जिसको हम firewall रूल लगाएंगे ताकि बाहर से कोई पब्लिक IP के थ्रू हमारे सर्वर को एक्सेस कर पाए। तो हम firewall, firewall रूल में जाएंगे। firewall रूल में जाने के बाद हमको ऐड firewall रूल पे क्लिक करना है। ऐड firewall रूल पे क्लिक करने के बाद हमको बिजनेस रूल सेलेक्ट करना है। बिजनेस रूल सेलेक्ट करने के बाद हमको यहाँ से थर्ड ऑप्शन सेलेक्ट करना है, D net full net load balancing. इसको सेलेक्ट करने के बाद आपको दोस्तों यहाँ पे नाम देना है। तो हम बना रहे हैं Remote Desktop के लिए, तो हम यहाँ पे रूल का नाम देंगे Remote Desktop Allow, हम नाम दे दें ताकि हमको आइडेंटिफाई रहे। और इसको हमेशा टॉप पे रखते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपकी इच्छा है जो चाहे वो डाल सकते हैं। और उसके बाद हम यहाँ पे सोर्स में चले जाएंगे। सोर्स में हमारा हमेशा LAN रहता है दोस्तों, अब यहाँ पे अलाउ, अलाउ नेटवर्क्स में हम Any कर देंगे, पर्टिकुलर हम कोई IP को नहीं अभी ऐड कर रहे हैं। और थोड़ा सा हमको स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है। अब यहाँ पे जो है Destination Host and Network, यहाँ पे हमारा पब्लिक IP आएगा। तो मेरा अभी पब्लिक इंटरनेट जो है ये है, ताकि जो क्योंकि मैं DHCP के थ्रू इंटरनेट लगाया हूँ तो मेरा ये, तो यहाँ पे आपके Firewall पे जो पब्लिक IP एड्रेस है वो IP यहाँ पे ऐड करना है। अब दोस्तों दूसरा चीज़, अब यहाँ पे हमने सर्विसेज, यहाँ पे सर्विसेज का ऑप्शन है। अब मैंने जो सर्विसेज बनवाया था वो सर्विसेज यहाँ से हमको सर्च करना है। तो हमने रिमोट नाम से बनाया था, तो हम रिमोट जैसे सर्च करेंगे तो यहाँ पर Remote Desktop rdp की सर्विस आ गई, जिसकी यहाँ पे डिटेल भी आ रही है क्या हमने port forward किया। अब इसको चेक बॉक्स हमको कर देना है, चेक चेक बॉक्स कर देंगे तो देखो, देखो थोड़ा सा मैं नीचे आपको दिखाना चाहता हूँ, मैप पोर्ट में ऑटोमेटिक यहाँ पे देखिए 3389 पोर्ट आ गया। अब यहाँ पे दोस्तों हमको आ, पूछ रहा है Protected Server, तो यहाँ से आप Protected Server पे देखिए मैंने सर्वर नाम से एक IP बनाया था जिसका one ninety two one sixty eight ten dot two hundred I P रखा था, ये यहाँ पे सिलेक्ट करना मतलब। और इसके बाद Protected Zone, तो अब इसका मीनिंग ये है कि सर्वर ये कौन से नेटवर्क में है, मीन्स यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन होते हैं, LAN पे है या DMZ पे है या VPN पे है वाईफाई पे, तो ये LAN पे है तो हमको LAN सेलेक्ट करना है। अब उसके बाद और नीचे आपको स्क्रॉल करके आ जाना है और यहाँ पे IPS पॉलिसी आपको हमेशा लगाना है दोस्तों, इतना ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे जनरल लगा देंगे हम और हम नीचे स्क्रॉल करके आएंगे, यहाँ पे लॉग Firewall ट्रैफिक आपको क्लिक करना है और सेव कर देना। इतना ही ऑप्शन करना है, आपका सर्वर port forwarding हो जाएगा। अब आपके पास जो IP, पब्लिक IP एड्रेस है उस पब्लिक IP एड्रेस से बाहर से जैसे एक्सेस करेंगे डायरेक्ट आपका सर्वर आपको एक्सेस हो जाएगा। इतना ही करना पड़ता है port forwarding में और दूसरा कोई ऑप्शंस नहीं है। तो दोस्तों जो मैंने रूल बनाया है ये रूल क्रिएट हो गया है, यहाँ पे ऊपर आ गया है लिख के कंप्लीट। इसी तरह से आपको भी अपने Firewall में आ, करना है। अगर कहीं भी आपको कहीं कुछ प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट्स में मैसेज कर सकते हैं, मैं आपके मैसेज की ज़रूर रिप्लाई करूंगा दोस्तों। तो प्लीज़ मेरे इस यूट्यूब चैनल वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you so much.